जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Sintex industry लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं पिछले 10 दिन से इस कंपनी में trading बंद है क्योंकि अभी यह सस्पेंडेड चल रहा है। तो इस वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा कि नया अपडेट निकल कर क्या आया है, लोगों के रुपए रिफंड होंगे या नहीं होंगे, और साथ में अगर कंपनी नया रिलिस्ट होने जा रही है तो रिलिस्ट कब होगी, ताकि जिन लोगों के पैसे फंसे हुए हैं उन्हें थोड़ी चैन की सांस मिल सके। आइए ज़्यादा देर नहीं करते, सीधे बोर्ड पर चलते हैं, सारी बातें हम लोग वहीं समझेंगे। देखिए Sintex industry आपको पता है कि उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में इनकॉर्पोरेट हुई थी और 100 साल भी अपने पूरे नहीं कर पाई। 100 साल होने से पहले ही कंपनी डिलिस्ट हो गई। फिर समझिए कि टेक्सटाइल्स और यार्न सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती थी और यह गुजरात बेस्ड कंपनी थी। थी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी यह शेयर बाजार में नहीं है, डिलिस्ट हो चुकी है और नया रिलिस्टिंग की इसकी प्रक्रिया चल रही है। फिलहाल आप समझते चलिए, अभी ये कंपनी सस्पेंड हो चुकी है क्योंकि आप जानते हैं कि इसके ऊपर कर्जा बहुत अधिक हो गया था और यह कंपनी दिवालिया हो चुकी थी, इसलिए अभी सस्पेंड है। और पिछले इक्कीस मार्च के दिन से देखेंगे तो इसमें trading भी बंद कर दिया गया है, यानी कि इसका शेयर कोई खरीद बेच नहीं सकता है। और जब कंपनी सस्पेंड है तो कैसे कोई शेयर खरीदेगा और बेचेगा, इसलिए अभी जो इसका शेयर प्राइस है आपके पोर्टफोलियो में जीरो शो कर रहा होगा। और आप यह भी जानते हैं कि जब इस कंपनी का शेयर प्राइस सात रुपये अस्सी पैसा था तब इसमें trading बंद किया गया था इक्कीस मार्च को, मतलब लास्ट इसका प्राइस सात रुपये अस्सी पैसा था, यहाँ पर trading बंद हुआ और अभी आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी का शेयर एकदम जीरो शो कर रहा होगा। अब आइए हम लोग मेन मुद्दे पर आते हैं। समझिए अभी नया अपडेट निकल कर ये आया है कि इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग बैठी हुई है, बैठी थी दो दिन पहले, सोमवार के दिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई और इस मीटिंग में दो बातें निकल कर सामने आ रही है। एक ये कि जो शेयर होल्डर्स का रुपया इसमें लगा हुआ है उनको रुपये लौटा दिए जाए, उनके पैसे रिफंड कर दिए जाएँ, और ये प्रोसेस होगा अप्रैल के लास्ट तक अगर पैसा रिफंड किया जाता है तब। और कितना पैसा लौटाया जाएगा, सात रुपये अस्सी पैसा, यानी कि जो इस कंपनी का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था वही हिसाब से प्रति शेयर के हिसाब से इसी प्राइस के हिसाब से उनको रुपये लौटा दिए जाएंगे जितने भी शेयर होल्डर्स इसमें होंगे। और दूसरा बात ये निकलकर सामने आ रहा है कि इस कंपनी को दोबारा रिलिस्ट किया जाए, क्योंकि आपको पता है मुकेश अंबानी की जो रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी है उसने इसको एक्वायर कर लिया है और एनसीएलटी से इसके लिए अप्रूवल भी मिल चुकी है। तो ये भी संभावना बन रही है कि पैसा जो है उसको रिफंड नहीं किया जाए बल्कि नया इसको रिलिस्ट किया जाए, और जब कंपनी नया बाजार में रिलिस्ट होगी उस समय भी इस कंपनी का जो शेयर प्राइस होगा, एक शेयर का प्राइस सात रुपये अस्सी पैसा होगा, यानी कि जहां पर इसका लास्ट क्लोजिंग हुआ था। तो दोनों तरीके से आपको फायदा है, या तो आपको आपको पैसा मिल जाए या कंपनी अगर नया बाजार में रिलिस्ट हो जाती है तब भी आपका जो शेयर का प्राइस है अभी आपके पोर्टफोलियो में भले जीरो शो कर रहा है, लेकिन जब नया रिलीज हो जाएगी तो तब तो जीरो शो नहीं करेगा। उस समय आपके पास जितने भी शेयर्स होंगे सभी शेयर्स वापस आ जाएंगे और आपका प्राइस सात रुपये अस्सी पैसा के हिसाब से आपके पोर्टफोलियो में शो करेगा। अब समझिए जब नया रिलीज होगा तो बहुत संभावना है कि कंपनी का नाम बदला बदला सा आपको दिखे, तो इसलिए आप चिंता मत कीजिएगा कि Sintex industry की जगह पर दूसरा नाम आपके पोर्टफोलियो में शो कर रहा है, कोई दूसरा कंपनी नहीं आएगा। अगर नया रिलीज होती है तो इसी कंपनी का नाम चेंज करके कुछ दूसरा रखा जाएगा, जो भी होगा पता चल जाएगा। और ज़्यादा संभावना है कि ये जो दूसरा बात मैंने कहा कि पैसे रिफंड नहीं किए जाएंगे बल्कि कंपनी को नया रिलीज करके फिर से इसको चलाया जाए। अब यहाँ समझिए दिक्कत क्या था कि इस कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत अधिक था। इस कंपनी के ऊपर लगभग 6,601 करोड़ रुपए का कर्ज था और यह कर्ज क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा था। देखिए दिक्कत क्या है ना कि कंपनी का मैनेजमेंट ठीक नहीं था। अगर मैनेजमेंट ठीक होता तो कंपनी दिवालिया नहीं हुई होती, क्योंकि कंपनी के पास असेट्स थी नौ हज़ार नौ सौ।
करोड़ रुपए की, और उसके पास रिजर्व भी अच्छा खासा था, रिजर्व था चौदह सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का। तो अगर मैनेजमेंट ठीक होता तो कायदे से इसका रिजर्व जो डेप्ट था उसको कम करने पर विचार किया होता, लेकिन अब जो है इसका मैनेजमेंट डेप्ट खत्म करने की, कम करने की बात कह रहा है। अगर यही काम पहले ये लोग कर लिए होते हैं तो कंपनी दिवालिया नहीं होती। समझिए, अब चूंकि कंपनी को मुकेश अंबानी ने इनकी जो कंपनी एक्वायर कर लिया है और उसके साथ इसका विलय होने जा रहा है, तो इसका जो असेट्स और रिजर्व होगा सब ले देके हिसाब बरोबर होगा और उसके बाद कंपनी नया नाम से बाजार में लिस्ट हो जाएगी। इसलिए आपको धीरज बना के रखना है, डरना घबराना नहीं है। आप बस अप्रैल के इस माह के लास्ट तक रुके रहिए, जो भी डिसीजन होगा अप्रैल के लास्ट वीक में जो फैसला आएगा पता चल जाएगा कंपनी नया नाम से लिस्ट हो रही है कि आपको पैसा सिर्फ ऐसे ही लौटा दिया जाएगा। बस आपको चिंता नहीं करनी है, टेंशन नहीं लेना है। जैसे इतने दिन तक सब्र किया, थोड़े दिन और सब्र कीजिए, जो भी नया अपडेट निकल कर आएगा मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको बता दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है या कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर कुछ बातें करना चाहते हैं या पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।